Hi everyone, welcome to my channel women's styleup. आज की video में मैं आपको साड़ी के साथ ये वाला लुक क्रिएट करके दिखाने वाली हूँ। और साइड में आप इमेज देख सकते हैं, ये मेरी नॉर्मल सिल्क की साड़ी थी जिसके साथ ऑलरेडी मैंने सिल्क की साड़ी draping tutorial share कर रखा है। सो अगर आपको भी सिल्क की साड़ी वेयर करना नहीं आता है तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर क्लिक कर कर डायरेक्ट मेरे उस video को भी देख सकते हो। वहाँ काफ़ी स्टाइलिश तरीके से मैंने सिल्क की साड़ी को ड्रेप करना आपको बता रखा है। एंड बात करें हमारे आज की video की, तो ये जो लुक है मैंने यहाँ पर अपने सिल्क की साड़ी के साथ ब्राइडल दुपट्टे को रीयूज़ करके इस तरह का लुक क्रिएट किया हुआ है। सो अगर आपके पास भी कोई हैवी बॉर्डर का dupatta है या फिर ब्राइडल dupatta है तो इसकी हेल्प से आप इस तरह का आसानी से लुक क्रिएट कर सकते हो। video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपके पास भी कोई हैवी बॉर्डर का dupatta या फिर ब्राइडल dupatta है तो बिना देर के video को स्टार्ट करते हुए देख लेते हैं इस लुक को हमें कैसे क्रिएट करना है। सो, यहाँ पर मैंने अपने ब्राइडल dupatta ले लिया। ये देखिए मेरा ब्राइडल dupatta और सबसे पहले हमें अपना जो साड़ी सेलेक्ट करनी होती है उसमें देखना होता है कि हमारे ब्राइडल दुपट्टे में कौन कौन सा कलर है या फिर जो भी आप dupatta लेते हैं उसमें कौन सी कलर है। तो यहाँ पर मेरे दुपट्टे में ये देखिए ग्रीन कलर था तो मैंने ग्रीन कलर की साड़ी चूज़ की। मेरे पास यहाँ ऑप्शन में ऑरेंज कलर था, ग्रीन कलर था एंड गोल्डन और सिल्वर कलर भी था, बट मेरे पास जो साड़ी थी वो ग्रीन कलर में अवेलेबल थी। और यहाँ साड़ी चूज़ करते वक्त आपको एक बात का बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपकी साड़ी थिक होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। एंड यहाँ पर ये देखिए मैंने अपनी साड़ी को ले लिया है और ये जैसा कि मैंने बताया नॉर्मल साड़ी है और इसमें देखिए इस तरह के पल्लू होते हैं, तो इसीलिए आपको थिक साड़ी का चूज़ करना है, क्योंकि अगर आप ट्रांसपेरेंट लेते हो तो फिर आपको ऐसी साड़ी चूज़ करनी है जिसमें कि आपका पल्लू बिल्कुल ना हो। और ये देखिए जैसा कि हम अपने राइट साइड से टकिंग स्टार्ट करते बिल्कुल वैसे ही स्टार्ट किया है मैंने। ऑलरेडी काफ़ी सारे साड़ी draping के tutorial मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा अगर आपको साड़ी ड्रैप करना नहीं आता है तो। एंड ये देखिए इस तरह से हम फर्स्ट राउंड की टकिंग करेंगे और जब भी फर्स्ट राउंड की टकिंग करें तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन और टाइट फिटिंग करें, जैसा कि मैंने video में दिखा रखा है। अब ये देखिए हमारे साड़ी का जो पल्लू है ना, इसे हम अपने राइट साइड में ले जाएंगे, जहाँ से हमने अपनी टकिंग स्टार्ट की थी बिल्कुल वहीं पे इसे टक कर लेना होगा, खोल कर देखिए। और उसके बाद से मैं वापस से साड़ी को ला रही हूँ और वहाँ पर टक कर दे रही हूँ, इससे हमारा पल्लू जो है वो हाइड हो जाएगा। एंड ये देखिए ये मैंने अपना ब्राइडल dupatta ले लिया है और इसकी हम प्लीट्स बनाएंगे। जैसा कि हम नॉर्मल साड़ी के पल्लू बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको ये इमेजिन करना है कि ये हमारी साड़ी है और ये इसका पल्लू पार्ट है। तो इस तरह से मैं देखिए यहाँ पर प्लीट्स ले रही हूँ और जब भी आप प्लीट्स ले तो ये देखिए इस तरह से एडजस्ट करना है, आपको बॉर्डर का बिल्कुल ध्यान रखना है। तो इस तरह से देखिए मैंने प्लीट्स को बना लिया। मैं इसे अपने शोल्डर पे रखूँगी, लेफ्ट वाले शोल्डर पे, जैसे कि हम उल्टे पल्लू साड़ी पहनते हैं बिल्कुल वैसे ही। देखिए यहाँ पर मैं अपने प्लीट्स को अरेंज कर रही हूँ और अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे रख रही हूँ। इस तरह से नॉर्मली आपको लेफ्ट शोल्डर पे रख लेना है, जैसे कि आप कोई dupatta रख रहे हो तो बिल्कुल ऐसे ही मैं देखिए यहाँ पर बॉर्डर को सेट कर रही हूँ, अपनी सभी प्लीट्स को अरेंज कर रही हूँ। तो आपको मैं काफ़ी तरह से बनाना बता रखा है किस तरह से आप अपने पल्लू को सेट कर सकते हैं। एंड इस तरह से अपने शोल्डर पे रखते हो, अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर सेट कर रही हूँ। देखिए इस तरह से मैं लेंथ के अकॉर्डिंग अपने पल्लू यहाँ पर प्लीट्स को बना लिया है। ये देखिए यहाँ तक मैं रखने वाली हूँ, घुटने से बहुत ही नीचे थोड़ा मैंने लॉन्ग रखा है। एंड इसके बाद से शोल्डर पे हम ब्लाउज में लेते हुए सेफ्टी पिन से सिक्योर कर रहे हैं अपने जो दुपट्टे को हमने लगा रखा है। ये देखिए मैंने सिक्योर कर लिया है। अब ये जो अंदर वाला बॉर्डर आपको दिख रहा होगा इसे हम बैक से घुमाते हुए देखिए इस तरह से बिल्कुल ठीक करते हुए टाइट फिटिंग से आपको सामने की तरफ लेकर आना है। अब यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हम लेकर आएंगे और इस वाले लेग के पास देखिए ये राइट लेग के पास जहाँ से हमने टकिंग स्टार्ट की थी बिल्कुल वहीं पे मैं एक बड़ी सी सेफ्टी पिन से सिक्योर करूँ। और जब भी आप सिक्योर करें तो पेटीकोट को लेते हुए यहाँ पर सेफ्टी पिन लगाए, अदरवाइज आपकी साड़ी फट सकती है क्योंकि हमारा जो ब्राइडल dupatta होता है काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है। तो इस तरह से देखिए मैंने पिन अप कर लिया है और इसके बाद से यहाँ पर देखिए कितना स्लिम लुक आ गया है। तो अगर आपको नॉर्मल साड़ी में स्लिम लुक पाना है तो उसकी भी video ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, तो आप चेकआउट कर लीजिएगा, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने सामने की तरफ साड़ी छोड़ दिया है और उसके बाद से मैं यहाँ पर प्लीट्स बना रही हूँ। अब यहाँ प्लीट्स भी बनाते वक्त आपको एक बात का बिल्कुल ध्यान रखना है, यहाँ हम अपने नॉर्मल साड़ी में जो प्लीट्स बनाते हैं उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा चौड़ा बनाना होता है क्योंकि इसमें हमारा पल्लू पार्ट भी आ जाता है जिसकी वजह से प्लीट्स काफ़ी ज़्यादा आती है और हो सकता है आपका टमी बाहर की तरफ निकला हुआ शो हो, तो इसलिए आपको थोड़ी चौड़ी चौड़ी प्लीट्स बनानी चाहिए ताकि ये प्रॉब्लम आपको बिल्कुल ना आए। और इस तरह से देखिए मैंने सभी प्लीट्स को बना लिया। और इस तरह से बना लेने के बाद हमें ऊपर से अरेंज करना होता है, बॉर्डर से बॉर्डर देखिए पहले मिला लेना होता है ताकि हमारी प्लीट्स बिल्कुल इक्वल हो जाए। तो इस तरह से आप वन बाई वन बॉर्डर को सभी को एक बराबर कर लिए। देखिए प्लीट्स हमारी एक बराबर हो गई। अब इसे हम हिला लेंगे और साइड से हाफ हाफ सेंटीमीटर का गैप ही रखते हुए इस तरह से अरेंज करते हैं। सो इस तरह से अरेंज कर लेने के बाद एक बार और इसे अच्छे से हम हिला लेंगे ताकि हमारी प्लीट्स जो है बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए इस तरह से हमने हिला लिया और यहाँ पर एक बड़ी सेफ्टी पिन की हेल्प से अपने प्लीट्स को हम सिक्योर कर लेंगे ताकि हमारी प्लीट्स जो है बिल्कुल भी ख़राब ना हो। तो इस तरह से देखिए बड़ी सी सेफ्टी पिन ले लिया और मैंने इसे पिन अप कर लिया और यहाँ बेली बटन के ठीक सामने रखते हुए मैं इसे टक इन कर रही हूँ। और इस तरह से टक इन कर लेने के बाद यहाँ पर ये देखिए इस तरह से जब आप टक इन कर लेंगे तो यहाँ पर हम प्लीट्स को थोड़ा सा फैला देंगे ताकि हमारी सभी प्लीट्स अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे और लुक काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश आ जाता है इससे। ये देखिए इस तरह से मैंने कर लिया। अब आप चाहो तो यहाँ भी एक सेफ्टी पिन लगा सकते हो, बट मुझे बहुत ज़्यादा देर तक वेयर नहीं करना था इसलिए मैंने नहीं लगाया। अगर मैं कहीं बाहर जाती तो ज़रूर सेफ्टी पिन लगाती। और इसी के साथ देखिए हमारा लुक पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है और कितना ज़्यादा स्टाइलिश दिख रहा है। I hope कि आपको पसंद आया आज का video. और इस तरह से आप अपने ब्राइडल दुपट्टे या हैवी दुपट्टे हम सभी के पास होते हैं तो आप उनकी हेल्प से इस तरह का लुक क्रिएट कर सकते हो और साथ ही आप पार्टी में एकदम स्टाइलिश दिख सकते हो। और यहाँ पर देखिए हमने कोई भी अलग से ट्रिक यूज़ नहीं किया है, फिर भी हमारा लुक जो है एकदम साइड से स्लिम आ रहा है, जो हमारे साइड के कर्व्स हैं सारे दिख रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश दिख रहा है। सो अगर video आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो लाइक कीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है वो सब्सक्राइब भी कर ले ताकि उन्हें ऐसी अच्छी अच्छी video देखने को मिलती रहे। एंड मेरी इस video को लास्ट तक देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।